गोरखनात मंदिर में ब्रमलीन महन दिग्विजयनात और गुरु महन तवयदनात की पुनितिती समारों के अंतरगत आयोजी संगोष्टी में शामिल होने गोरखपूर आयस सीम योगी मंगलवार को सादू संतों की मौझूदगी में ब्रमलीन महन दिग्विजयनात को शरद्धानली दिया गया, शरद्धानली सभा में हिस्सा लेने के लिए देजभर के संत महन गोरखनात मंदिर पहुँचे थे, मंगलवार को महन तवेदनात की इस निर्ती में शरद्धानली सभा के आयोजन के बाद साथ दिवसी पुनितित शरद्धानली सभा को भावेता परदान कर रही थी इस असर पर सदर सांसल रवी किशन शुकला छेतरी अध्यष सहजानन राय डाक्टर धर्मेन सिंग महापौर डाक्टर मंगलेश शिरवास्तो ग्रामेड विधायक विपिन सिंग पूर महापौर सीता राम जैस्वाल सहित विभिन विद्यालों के चाठ चात राय सहित अने लोग मौजूद रहे अब महापौर सीचापर संग के आप यह अध्याप्टर में पूरूद रहे यह अंतिम पड़ाओ है और आप प्रादर कालिम सत्र में आप समने यहाँ पर पूजे संथों के माले जन्र प्रतनिवियों के और बिल्गत जन्र के विचारों को यहाँ पर सुना है पिसले साथ आख दिनों से यहाँ पर अनिक प्रकार के करेक्टरम और संगुश्टिया हुई इन सब का केड़ धर्मधा देश था और यह सभी प्रकार के करेक्टरम इन दोनों पूजे संथों जन्हों है गोड़क स्पीट की इस परंपरा को सद्यू आगे बढ़ाने के लिए उसकी जीवन्दपा को बनाए रखने के लिए अपना पूरा जीवन समर्पित दिया था ऐसे प्रम्ली महंत दिक्विजेना जी मराज और प्रम्ली महंत वेदेना जी मराज की पावन पूरेती थी के ओसर पर आज के इस आयुचेन में मंच परबस्तित जगतगुरू रामानदाचार्या पूर्जे स्वामी वासु दिवाचारे जी मराज जगतगुरू रामानदाचार्या पूर्जे स्वामी डॉक्टर राम कमलदास वेदांती जी मराज शुक्रीव के नदीस अयुर्द्याधाम से पधारे जगतपुरों रामानुजाचार्य पोजे स्वामी विश्वेश परपनाचारे जी मराज रोतक हर्याना से पधारे मानिय सांसर महतर पालग नाजी मराज हमारे योगी महासरः के महामंत्री स्रीमान्त चेताई नाजी मराज जोनागड गुजराज से पधारे स्रीमान्त सेरनाची वपो पोर सांसर पर वसेश्व भौनाय उतिया से पधारे स्रीमान्त डॉक्टर रामबिलाज वेदान्ती जी मराज जगंवर ख़ड़ा के सिमांत सुरेश्दा सिम्राइज उडिसा कदक से पधारे सिमांत शिवनाची मराइज नेवी सारण से पधारे स्वामी विद्याचैतनची वेडवंजन गुजराज से पधारे महंत कमनाची दुप्तेश्वनात मंदिर गाजियवाद से पधारे स्वामी नारणगरी जी बडोधरा गुजराच से पधारे महंत गुगादास जी सक्तिपीर देवी पड़न के से महंत से मितलेशनाची आज के इस कारिक्तर में पस्तित हमारे सधी पूज्य संतजन इस आउसर पर विशेश रुप्षिय पस्तित राष्टेश्वें सिवर्शन के प्रांध प्रचारक से शुवाज जी हमारे मान्य सांसत गर्ण से रमिकेशन सुपला जी से जटम्डिकापाल जी डॉक्टर डाउंक दरम्त रिपाटी जी आजके इस कारेक्टर में पस्तित गर्णपुर के महापौर मानय विधायगंड दीन दमपात है गर्णपुर विश्च्विद्याले की पुल्पती प्रोफेसर ओनम तंडन जी मदन मौन मानमी प्रॉद्वी की विष्व विद्याले की पुलपती प्रोफिसर जेपी सिंगी जी मायोगी गुरु गुरकना तारित विष्व विद्याले की पुलपती प्रोफिसर एके सिंग जी और अन्य सभी विद्व जनों सामाजिक सांस्कृतिक संगटनों इन सब के रुपदादिकारी यहां पर रुपस्तित वे हैं माना प्रताब सिक्सा परिसर और उसे संबद जिती भी सिक्साण पर सिक्साण संस्थाओं के आचारे प्राचारे और छात्र छात्रें इस कारिक्रम में संब्लित वो पा रहे हैं जिन्होंने अपने संस्थाओं में करिक्रमा युजित किया है उन सब को मैं हिर्दे से धन्यवाद देता हूँ मुझे संतों का विद्वचनों का हिर्दे से अविनतन करता हूँ स्वागत करता हूँ हम सब जाथते हैं इन दोरों मुझे संतों का पुरा जीवन भारत और भारतियता के लिए रास्तवारत के लिए और लोग प्रल्याण के लिए समर्के था पूरा जीवन उन्ही मुद्वों के लिए उन्ही मुद्वों के लिए और समाज की उन आउशक्ताओं के लिए इन पूजय संतों ने अपना जीवन जिया था आज ब्रह्मलिन महंत अवेदेनाजी महाराज के नौमी पोने पिती है जीवन के अंतिन सहेता उन्होंने पूरी प्रतिवत्ता के साथ देश और धर्व के लिए लोग कल्यान के लिए अपने पुझ गुरुदेव के वारा जो कारे प्रारंब के गए थे ब्रह्मलिन महत दिग्विजेनाजी महाजने शेक्सा के लिए स्वास्ते के लिए लोग कल्यान के लिएन कारिक्रवों के लिए च्वाचूत रस्प्रिशता को दूर करने के लिए और रक्सा के लिए भारत के मान बिन्दों की प्रवरस्था अपना के लिए सभी उन मुद्टों को उन्होंने नकेवग पूरी प्रत्वत्ता के साथ बल्कि अपनी भौदी को पस्तिती के मार्धियम से भी उन पूरे कालिक्रमों के साथ जोड़ करके उन्हें आगे वढ़ाने का कारे किया है बहुत आसान होता है कि किसी कालिक्रम के साथ अपनी सेमत ही दे करके और उससे बाद में मुकर जाना या भाज जाना लेकिन इन दोनों वो जे संतों ने जिन प्रस्तिक्यों में कारे किया था वे चुनोंती मूर थी अब याद करिये देश प्राभी था तब भारत के अंदर भारतियता के रुकूल सिक्संड प्रसिक्संड की बात करना उस काल फंड में सिराम जन भूनी की बात करना गोरक्सा की बात करना भारत के मान गिंदों की पुर्ण स्थापना की बात करना उसकी वकालत करना देश आजाद हुआ सिक्लरिजन के नाम पर भारत की प्रंप्रा और भारत की विवस्ता को उसने की जोई नई दुस्प्रवर्टी प्राभी उसके खिलाब मुखरता के साथ आवाज बुलंद करना च्वाचुत रस्प्रिसिता के खिलाब तमान रूडी गड़ धानाओं को कबिलोद करते भी मुखर हो करके आगे बढ़ करके कारे करना कि बहुत सारे इसे मुझते थे जो उस समय की आउसिकता थी और जिसकी सास्वता आज भी बनी भी है जिसकी प्रासंगिकता आज की प्रपेक्स में भी बनी भी है इन सभी मुखरों को लेकर के इन पूजे संतों ने अपना जीवन चिया था साथता एक कारिक्रा में आपने उनी सव मुखरों को लेकर के के सभी सिक्षन प्रसिक्षन संस्ताओं के साथ ही हमारे जो विद्वान वक्ता थे, पुज्य संद जन थे, इन सब के सानिते में एक पुरे कारिक्रा में हाँ पर संपन हुए, मैं इस पुरे आयुजन की ओर से, जो भी यहाँ पर बस्ते थे, पुज्य संद जन, जन हिर्दे से आप हार रखते करते हैं पुझे ब्रमलीन महंद दिकुझे नाचे मराज और ब्रमलीन महंद अवेदे नाचे मराज के से चणड़ों में बिनम्र सर्धान जब हिर्पित करता हूँ उनके मारकों का उस्ण करते हैं गोड़क स्पीड देश और धर्म की सेवा के लिए मानों कल्याण के उस अभ्यान को निरंतर का प्रतान करने के लिए प्रतिवगता के साथ कारे करे कि इस विश्वास के साथ मैं आप सब की प्रतिय अपने शुब कामने देता हूँ धन्यवाद जये